अगर आप भी अपने घर में wall clock की टिक टिक से परेशान हो गए हैं तो आपको वीडियो पूरा हेल्प करेगा। आज मैं आपको बताएँगे कि कैसे आप wall clock की टिक टिक को खत्म कर सकते हैं और अपनी wall clock को बना सकते हैं साइलेंट क्लॉक। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहे। तो आपको जो मैं स्टेप बताऊँगा, आपके घर में किसी भी ब्रांड की अगर wall clock है तो आप उसमें स्टेप फॉलो करके तो आसानी से उसको भी साइलेंट क्लॉक बना सकते हैं। जैसे अगर आप सामने देखें तो मेरे पास है ajanta की ये wall clock, इसमें कैसे इसको साइलेंट क्लॉक बनाएँगे आप पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप आपको मैं बताता जाऊँगा। तो सबसे पहले आपको इस तरीके से मार्केट से वाली मशीन परचेज करनी पड़ती है। ये मशीन जो है ये होती है silent wall clock के लिए और ये मशीन जो होती है साइलेंट होती है। इसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से जाके परचेस कर सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन परचेस करेंगे silent wall clock completely तो आपको मिनिमम भी आप लोकल ब्रांड की भी लेंगे तो आपको 500 से 600 रुपये देने पड़ेंगे। मगर आप इस तरीके की जो मशीन है आपको ऑनलाइन मिल जाएगी अराउंड दो सौ रुपये तक की, और अगर आप लोकल मार्का की लेंगे मतलब लोकल ब्रांड की लेंगे तो आपको डेढ़ सौ तक की भी मिल जाएगी। और अगर आप अपनी लोकल मार्केट में भी सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे डेढ़ सौ तक की ये मशीन मिल जाएगी। तो आपको ज़्यादा पैसे इन्वेस्ट करने नहीं पड़ेंगे। इस मशीन को मैं यहाँ पे फिट करूँगा और जो अभी आप टिक टिक सुन रहे हैं तो ये टिक टिक हो जाएगी खत्म। और ये जो wall clock है जो आप देख रहे हैं यहाँ पे अभी टिक टिक करके चल रही है, अगर आप यहाँ से देखें ये बन जाएगी साइलेंट क्लॉक। तो चलिए स्टेप को फॉलो करते हैं। तो इस मशीन को फिट करने के लिए आपके पास इस तरीके का एक छोटा सा स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए और कुछ इसके लिए चाहिए नहीं होता। तो आप ध्यान से स्टेप बाय स्टेप देखिए मैं कैसे करता हूँ। तो सबसे पहले हम इसके सेल को हटा लेते हैं और इसमें जो स्क्रूज लगे हैं उसको खोल देते हैं। हो सकता है आपके केस में स्क्रूज को खोलना पड़े, हो सकता है ना खोलना पड़े। तो ये मेरे पास मशीन आ गई है, इसको साइड कर लेते हैं, इसका कोई काम नहीं है। हो सके तो इसको ग्लास को टच मत करिएगा क्योंकि आपके फिंगर के यहाँ पे निशान आ जाएंगे। इसको एज इट इज़ दूर कर दें। उसके बाद आपको ये सुइयाँ होती है इनको खोलना होता है। आप कभी सुई को ऐसे जोर से ना खींचे, वरना होगा कि ये बैंड हो जाएंगी और जब आप इसको दोबारा फिट करेंगे तो ये आपस में सुइयाँ जो है टकराना शुरू कर देंगे। तो इनको केयरफुली ध्यान से खोलें। तो तीनों सुइयाँ खोल दी हैं, इनको जरा भी ना छेड़ें क्योंकि अगर ये बैंड हो गई जैसे आपको मैंने बताया तो जब आप चलेंगी तो आपस में टकराना शुरू कर देंगी। अब यहाँ से खुल गया। अब इसको अगर मैं प्रेस करूँ तो ये नहीं निकलेगा क्योंकि अगर आप ध्यान से देखें तो आपकी भी wall clock में इस तरीके से हो सकता है लॉक सिस्टम हो, और अगर नॉर्मल ब्रांड के तो हो सकता है लॉक सिस्टम ना हो, क्योंकि ये आप देखेंगे ajanta की है तो कंपनी ने प्रॉपर इसको यहाँ से हल्का सा क्लिप से लॉक कर रखा है, इसलिए अगर मैं यहाँ से इसको पुश करूँ तो ये नहीं निकलेगी। तो मैं इसके इसे लॉक्स को पीछे कर देता हूँ। तो इस तरीके से देखेंगे ये मशीन बाहर आ गई है। तो आपको एक और चीज़ क्लियर दूँ, जो भी आपकी मशीन्स आती हैं ये साइलेंट वाली नहीं है, ये साइलेंट वाली मशीन है। दोनों जो मशीन होती है वो स्टैंडर्ड साइज़ की आती है, ऐसा नहीं है कि कोई बड़ी छोटी होगी। तो आप देख सकते हैं ये ऑरपेट के है जो ajanta की आती है और ये जो मैं साइलेंट लेके आया हूँ दोनों स्टैंडर्ड ही है। ऐसा नहीं है कि आपको एक बड़ी मिलेगी या छोटी मिलेगी या साइज़ में फिटिंग में फ़र्क होगा। ये सारी जो आती हैं ये मशीन स्टैंडर्ड साइज़ की ही आती हैं। अब डिपेंड करता है कि आपके पास जो wall clock है वो बड़ी है, छोटी है या कैसी है। तो देख सकते हैं ये आ गई। अब मुझे बस सिंपल कुछ नहीं करना है, इसको साइड कर देते हैं और इस वाले को यहाँ पे फिट कर देते हैं।
तो उसी डायरेक्शन में अगेन फिट करूँगा जिस डायरेक्शन में था, ताकि कोई प्रॉब्लम ना आए। और एक और चीज़ बता दूं तो इसके साथ जब आप फिट करते हैं तो आपको इस तरीके से लॉकिंग सिस्टम भी आता है। अब वो डिपेंड करता है कि आपको ये लॉकिंग सिस्टम जो आप देख पा रहे हैं रबड़ का ग्रिप का, वो ज़रूरत है आपकी क्लॉक के लिए या नहीं। अब ये क्यों होता है, अगर आपकी क्लॉक में इस तरीके से क्लिप सिस्टम नहीं है तो मशीन क्या होगी, वो बाहर गिर जाएगी। तो उसको रोकने के लिए क्या होता है, आप इस तरीके से लगाएंगे और ये जो इसके साथ रबड़ और ये स्क्रू मिलते हैं इसको फिट कर देंगे। बट मेरे केस में जरूरत इसलिए नहीं पड़ रही है क्योंकि आपको मैंने जैसे अभी पहले खोल रहा था तो आपने ध्यान से देखा होगा यहाँ पे तीन लॉक क्लिप सिस्टम लगे हुए थे, आई थिंक चौथा भी लगा था, चार लॉक सिस्टम यहाँ पे लगे हुए थे। तो मुझे इसलिए इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, अगर होगी भी तो मैं आगे आपको दिखा दूंगा। तो इसको यहाँ पे लॉक कर देते हैं। तो आप देखेंगे ये लॉक हो गई है और यहाँ से भी आ गई है। अगर अब मैं करना भी चाहूँ तो इसको टाइट कर सकता हूँ, ऐसा नहीं है कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि जब आप इसको लगा दें तो आपकी ये इसकी जो डायल्स है, ये जो आप सुइयाँ देख पा रहे हैं, ये प्रॉपर इसमें फिट हो जाए। तो वैसा देखिए मुझे कुछ खास करना नहीं पड़ा, मैं एक बार इसको यहाँ पे फिट कर देता हूँ, जो कि लॉक सिस्टम से लॉक हो गई है। अगर आप देखें यहाँ पे हर साइड में प्रॉपर फिट हो गया लॉक। आप इसको देख लेते हैं जरूरत है या नहीं, मगर मैं अभी के लिए कस देता हूँ ताकि ये अपनी जगह से मूव ना हो। अब इसमें जल्दी से सुइयाँ लगाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले लगेगी आपकी घंटे की सुई और इसको मैं हल्का सा प्रेस करूँगा तो अपने आप ये अटक जाएगी। उसके बाद आपकी लगेगी मिनट वाली। और उसके बाद आपकी लगेगी सेकंड की। इनको आपको आगे से पीछे से ज़रा भी ना दबाएं, वरना जैसा आपको मैंने पहले भी बताया कि अगर इनको छेड़ेंगे तो इनकी अलाइनमेंट ख़राब हो जाएगी और जब ये घूमेंगे तो आपस में हो सकता है टकराएं। और इनको पहले यहाँ पे एक जगह अलाइन कर लें, क्योंकि अगर आपने मान लीजिए घड़ी चलाई और आपने इनको सीधा अलाइन नहीं किया होगा तो जब एक बज रहा होगा तो हो सकता है तब मिनट की सुई यहाँ पे ग्यारह पे हो या दो पे हो। तो अगर आप चाहते हैं पूरा टाइम एग्जैक्ट चले कि जब दो बज रहे हैं तो एग्जैक्ट मिनट की जो सुई है वो आपकी बारह पे हो, तो उसके लिए इसको प्रॉपर सीधा अलाइन कर ले। अब इसके बाद मैं करता क्या हूँ, सेल डाल के एक बार चेक कर लेता हूँ कि चल रही नहीं चल रही। इसको बैक साइड से सेल डाल देते हैं। तो ये चलना स्टार्ट हो गई है। तो इस तरीके से आप भी पहले चेक कर लें फ्रंट ग्लास लगाने से पहले, तो प्रॉपर चल रही है। अब मैं सेल को बाहर निकाल लेता हूँ। और इसका फ्रंट ग्लास लगा देते हैं। तो इसको ले आते हैं फ्रंट ग्लास को यहाँ पे और इसको बैक साइड से लगा देते हैं। इसको आपको ज़्यादा कसना नहीं होता, अगर आप ज़्यादा कसेंगे तो होगा क्या है, जो आगे का सेकंड वाला डायल है वो आपके इसके साथ कांच के साथ टकराना शुरू हो जाएगा। तो इसके लिए बस नॉर्मल कसें, इतना टाइट ना कसें कि आगे का ग्लास और सेकंड की जो सुई है वो आपस में टकराना शुरू हो जाए। तो इसके जल्दी से चारों स्क्रू लगा देते हैं।
सेल लगा के चेक कर लेते हैं। तो आप देखेंगे ये पूरी अब मशीन साइलेंट क्लॉक बन चुकी है। और अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे जो आपका सेकंड वाला डायल है पहले टिक टिक करके चल रहा था। अगर आप अपने घर की अभी भी wall clock देखेंगे जो साइलेंट क्लॉक नहीं है तो वो टिक टिक करके चलता है, मगर आप देखेंगे अब ये लगातार चल रहा है और जरा भी नॉइस नहीं आ रही है। एक सेकंड के लिए मैं चाहे फिर से चुप हो जाता हूँ तो आपको भी बैकग्राउंड नॉइस सुनाई दे रही होगी, बट आपको जरा भी क्लॉक की आवाज़ सुनाई नहीं दे रही होगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।